MAHA UPANISHAD प्रस्तुतकर्ता Svayam Prakash Sharma, पांचवा भाग। पांचवें भाग में ऋषि Ribhu अपना उपदेश जारी रखते हैं। इस भाग में उपनिषद के चौथे अध्याय के श्लोक बयालीस से बयासी तक की व्याख्या की गई है। उपनिषद अपने पुत्र निदाघ को अपना उपदेश जारी रखते हुए Ribhu कहते हैं, पुत्र, जब व्यक्ति के मन में सबके प्रति शुद्ध आत्मा के तत्व की अनुभूति की एकता का भाव उदय होता है, तब दिशा और काल में फैला हुआ जो संपूर्ण बाहरी जगत है, वह बाहरी जगत उसके लिए चैतन्य आत्मा का ही प्रतीक हो जाता है। इस तरह आत्मा जहां जिस भी रूप में उल्लास को प्राप्त होता है, शीघ्र ही वह वहां उस रूप में स्थापित हो जाता है। उसी के रूप के अनुसार वह वहां विराजमान हो जाता है। सुषुप्ति की जो गहरी और पक्की नींद की अवस्था होती है, उस अवस्था में स्वप्न तो अदृश्य हो जाते हैं, वे दिखने बंद हो जाते हैं। ठीक उसी प्रकार जो कुछ भी यहाँ इस स्थावर एवं जंगम दृश्य रूप जगत में प्रतिबिंबित दिखता है, रिफ्लेक्टेड दिखता है, वह सब कुछ भी प्रलय के समय नष्ट हो जाता है। यह आत्मा तो आदि कारण रूप है, यह आत्मा तो पर ब्रह्म है, यह तो सत्य रूप है। ये जो सारी संज्ञाएं हैं, जो सारे नाम इत्यादि हैं, ये सब तो विद्वानों और महान आत्माओं ने व्यवहार के लिए ही कल्पित किए हैं। हाथ का आभूषण सोने का कंगन और उसका अर्थ सोना, दोनों एक ही हैं। सोने से अलग सोने का कंगन अस्तित्व नहीं रखता, और वैसे ही कंगन से प्रतिष्ठित जो सोना है वह कंगन से अलग अस्तित्व नहीं रखता। ठीक उसी प्रकार जो जगत शब्द है, उस जगत शब्द का तात्पर्य भी ब्रह्म ही होता है। इसके अतिरिक्त जगत का तात्पर्य और कुछ भी नहीं होता। उस अविनाशी परब्रह्म परमेश्वर ने तो जगत के रूप में यह माया का इंद्रजाल फैलाया हुआ है। जब देखने वाला दृष्टा दृश्य के अंदर जाकर रहने लगता है, तब वह बंधन कहलाता है।
दृश्य का भाग होकर और दृश्य के वश में होने से दृष्टा बन जाता है, और जब उसे दृश्य नहीं दिखता, दृश्य के अभाव में वह मुक्ति को प्राप्त करता है। जगत, मैं, तू इत्यादि जो इस रूप की सृष्टि है, जो इस रूप का संसार है, वह सृष्टि तो दृश्य कहलाती है, वह संसार तो दृश्य कहलाता है। संसार में जो यह प्रपंच रूपी इंद्रजाल है, वह सारा इंद्रजाल तो मन के द्वारा ही फैलता है। जब तक मन की जो यह कल्पना है, जब तक वह कल्पना चलती रहती है, तब तक मोक्ष के दर्शन नहीं होते। यह जो विश्व है, यह विश्व तो स्वयंभू ब्रह्मा के अपने ही मन के द्वारा बनाई गई सृष्टि है। इसलिए यह जो दिखने वाला जगत है, यह तो मनोमय ही है। बाहर और हृदय के भीतर कहीं भी मन सत रूप में स्थित नहीं है। जो विषयों का ज्ञान होता है वही मन कहलाता है। संकल्प करना ही मन का लक्षण है। मन तो संकल्प रूप में ही रहता है। इसलिए यह जान लेना चाहिए कि जो संकल्प है वही मन है। किसी ने कभी भी संकल्प और मन को अलग नहीं किया है। सारे संकल्पों के गल जाने पर, उनके समाप्त हो जाने पर केवल आत्मा का स्वरूप ही शेष बचा रहता है। मैं, तू और जगत इत्यादि जो दृश्य प्रपंच है, जो दिखने वाला प्रपंच है, उस प्रपंच के प्रशांत हो जाने पर जब दृश्य सत्ता को प्राप्त होता है या जब दृश्य परमात्मा के तत्व को प्राप्त होता है, तभी व्यक्ति को परमात्मा जैसा कैवल्य प्राप्त होता है। महाप्रलय के समय जब दृश्य सत्ताहीन हो जाते हैं, उस समय सृष्टि के पूर्व काल में केवल आत्मा ही शेष बची रहती है। आत्मा का जो सूर्य है, वह सूर्य तो कभी भी अस्त नहीं होता। वह जन्म रहित है, वह सब दोषों से मुक्त है, वह सर्वदा सर्वकर्ता तथा सर्वस्वरूप है। वाणी वहां से जाकर लौट आती है, क्योंकि वह वाणी से परे है। उसे तो मुक्त, उसे तो मुक्त पुरुष ही जानते हैं।
तथा आत्मा आदि उसकी जो संज्ञाएं हैं वे सभी संज्ञाएं तो कल्पित हैं, स्वाभाविक नहीं हैं, वे ही परमात्मा कहलाते हैं। तीन आकाश हैं, मन या चित्त का आकाश, चैतन्य या चेतना का आकाश और भौतिक आकाश। इस बात को जान लो पुत्र कि चैतन्य आकाश तो मन के आकाश और भौतिक आकाश से बहुत सूक्ष्म है। एक विषय से दूसरे विषय तक जाने में जो पलक झपकने का पल भर का चेतना में अंतराल होता है, उस अंतराल में चैतन्य आकाश की स्थिति रहती है, यह जानना चाहिए। पुत्र, उस चैतन्य आकाश में यदि तुम सारे संकल्पों को निरस्त करके स्थित होते हो तो बिना संदेह तुम सर्व आत्मा के शांत पद को प्राप्त हो जाओगे। चैतन्य आकाश में स्थित हो जाने पर जो सुंदर उदारवाद, सरलता और वैराग्य रस से युक्त आनंद भरी अवस्था प्राप्त होती है, उस अवस्था को समाधि कहते हैं। दृश्य पदार्थों की तो सत्ता नहीं होती। जब व्यक्ति को इस प्रकार का बोध हो जाता है और जब उसमें राग द्वेष आदि दोष क्षीण हो जाते हैं, उस समय व्यक्ति में अभ्यास के बल से जो एकाग्र रति उत्पन्न होती है उससे समाधि कहते हैं। दृश्य की सत्ता का अभाव जब व्यक्ति के बोध में आ जाता है तब वही निश्चयपूर्वक ज्ञान का स्वरूप है, वही चिद चिदात्मक चैतन्य आत्मा का जानने वाला तत्व है, वही आत्म कैवल्य है। जैसे मस्त ऐरावत हाथी को सरसों के कोने के छिद्र में बांधा जाना संभव नहीं है, जैसे मच्छरों का सिंह के साथ युद्ध करना संभव नहीं है, जैसे कमल के फूल की पंखुड़ी में सुमेरु पर्वत को स्थापित करके उसे भ्रमर शिशु द्वारा निगल जाना संभव नहीं है। सब कथा कहानी है। ठीक उसी प्रकार पुत्र निदाघ, इस जगत का अस्तित्व में आना भी संभव नहीं है।
इस जगत को तुम केवल ब्रह्म जैसा ही जानो। राग द्वेष आदि क्लेशों से दूषित चित्त या मन ही संसार है, और वही चित्त या वही मन जब दोषों से मुक्त हो जाता है तब इसे संसार का अंत अर्थात मोक्ष प्राप्ति कहते हैं। मन में शरीर की भावना करने पर ही आत्मा शरीरी बन जाता है, और जब वह देह वासना से मुक्त हो जाता है तब वह देह के धर्मों से लिपायमान नहीं होता, तब देह के धर्म उससे लिप्त नहीं होते। मन तो कल्प को भी क्षण भर क्षण बना देता है और क्षण में कल्प के तत्व को वह आश्वासित कर देता है। यह संसार तो केवल मनोविलास ही है, यह मेरा निश्चित मत है पुत्र। जो व्यक्ति दुष्चरित्र से अलग नहीं हुआ है, यानी जो व्यक्ति दुष्चरित्र वाला है, जो अशांत है, जो एकाग्रचित नहीं है तथा जिसका चित्त शांत नहीं हुआ है, ऐसा व्यक्ति तो आत, ऐसे व्यक्ति को आत्मबोध नहीं होता। प्रकृष्ट और कैवल्य के ज्ञान द्वारा ही आत्मा का साक्षात्कार किया जा सकता है। उस आनंदमय, द्वंद्वों से परे, निर्गुण, सतरूप, चैतन्य घन ब्रह्म को अपना स्वरूप समझ लेने पर व्यक्ति भय को कभी भी प्राप्त नहीं होता। जो श्रेष्ठ से भी श्रेष्ठतर है, जो श्रेष्ठ से भी श्रेष्ठतर है, जो महान से भी महान है, जो तेज से भरा स्वरूप वाला है, जो शाश्वत शिव स्वरूप है, यानी जो कल्याणकारी है, जो सर्वज्ञ है, जो पुराण पुरुष है, जो सनातन है, जो सर्वेश्वर है और जो सब देवों के द्वारा पूजा जाता है, वह ब्रह्म तो मैं हूं। इस प्रकार का निश्चय कर लेना महात्माओं के लिए मोक्ष का हेतु बन जाता है। बंधन और मोक्ष के तो दो अलग-अलग कारण हैं, और वे हैं ममता का होना और ममता का न होना।
ममता के होने से व्यक्ति बंधन में बंध जाता है और ममता रहित होने से या ममता का ना होने से व्यक्ति मुक्त हो जाता है। जीव और ईश्वर रूप से ब्रह्म के संकल्प से लेकर संकल्प के त्याग तक सारी जड़ तथा चेतनात्मक जो सृष्टि है, वह सारी सृष्टि तो ईश्वर द्वारा कल्पित की हुई है। कठ उपनिषद की नचिकेता की अग्नि से लेकर श्वेताश्वतर उपनिषद के योग तक ये सब ईश्वर के भ्रम पर निर्भर है। चारवाक सिद्धांत से लेकर कपिल मुनि के साक्य सिद्धांत तक जो दार्शनिक ज्ञान है, वह ज्ञान तो जीवन के भ्रम पर निर्भर है। इसलिए जो व्यक्ति मोक्ष चाहता है उसको जीव और ईश्वर का जो यह विवाद है उसे अपनी बुद्धि इस विवाद में नहीं लगानी चाहिए, बल्कि उसे तो दृढ़ होकर, उसे तो पक्का होकर, मजबूत होकर ब्रह्म तत्व का ही विचार करना चाहिए। जो व्यक्ति सारे दृश्य जगत को असाधारण या खास चित स्वरूप समझता है, वही अपरोक्ष भगवान है, वही शिव है, वही ब्रह्मा है, वही विष्णु है। विषयों का त्याग तो दुर्लभ है, तत्व ज्ञान की प्राप्ति भी दुर्लभ है, तथा सतगुरु की कृपा के बिना सहज अवस्था की प्राप्ति भी दुर्लभ ही है। जिस व्यक्ति की आत्मा को प्राप्त करने की शक्ति जागृत हो गई है, जिस व्यक्ति ने सारे कर्मों का त्याग कर दिया है, ऐसे योगी व्यक्ति को सहज अवस्था स्वयं अपने आप ही प्राप्त हो जाती है। जब तक व्यक्ति को इसमें जरा सा भी अंतर जान पड़ता है, तब तक उसके लिए भय होता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। जो सर्वमय सच्चित आनंद है, उसे तो ज्ञान की आंखों से ही देखा जा सकता है, और जिसे ज्ञान की आंख नहीं है वह तो पर ब्रह्म को उसी प्रकार देख नहीं सकता जिस प्रकार एक अंधा व्यक्ति प्रकाशमान सूर्य नारायण को देख नहीं सकता। वह ब्रह्म तो प्रज्ञान स्वरूप ही है और सत्य ही प्रज्ञान का लक्षण है। इसलिए ब्रह्म के परिज्ञान से, ब्रह्म की अंतर्दृष्टि से मरण धर्मा जीव अमरता को प्राप्त करता है। उससे कार्य कारण रूप ब्रह्म का साक्षात्कार हो जाने पर, उस कार्य कारण रूप ब्रह्म का साक्षात्कार हो जाने पर व्यक्ति के हृदय की सारी गांठें खुल जाती हैं, उसके सारे संदेह दूर हो जाते हैं और उसके सारे कर्म क्षीण हो जाते हैं। हाँ, उसके सारे कर्म क्षीण हो जाते हैं। इसके साथ ही उपनिषद का पांचवा भाग संपन्न हुआ। ओम शांति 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 ओम।